हाई हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू माई न्यू वीडियो तो फ्रेंड्स जैसा कि हम सब जानते हैं कि पीटीएस मेंबर्स की मिलेक्टी सर्विस कंफर्म हो चुकी है और चीन जल्द ही अपने मिलेक्टी सर्विस को जॉइन कर लेंगे और इसे लिए मिलेक्टी सर्विस में ए अपने लेटिस्ट एल्बम एस्ट्रोनॉट पर कंसर्ण करने के लिए अर्जिंटीना गए हुए थे जहां पर उन्होंने कोल्ड प्ले यानि कि क्रिस मार्टिन के साथ कोलिबरेशन करके अपने परफॉर्मेंस को किया था जिसमें काफी सारे आर्मेज जीन के लास्ट कि पहले आर्मेज जीन से बहुत ज्यादा नाराज हो गई थी क्योंकि जिन अरलो पर आ हुए थे तो काफ़े सारे आर्मेज जीन को देखने के लिए उस एयरपोर्ट पर आई थी लेकिन जीन सारे आर्मीज को एक साथ देखकर आल मिज की सेफ्टी के लिए और अपने सेफ वी कर दिया था और सथिसाथ जिन ने ये भी कहा था कि मैं उन्सीं माफिव माफिता हूँ जो मुझ से मिल्ने के लिए हुई थी लेकिन पह involvement मिलूंगा चलुक्त मेरे कंसर्ण में आएंगे चैना की मैंने की जीन के इस कंसर्ण के लिए आर्मीज के साथ साथ काफी सारे आर्टिस्ट भी बहुत ज़्यादा एकसाइटेड़ थे और इस तरह एक अमेरिकन आर्टिस्ट जिन का नाम हर है उन्होंने जीन और कोल्प्ले के कंसर्ण को लेकर अपने एक्सपिरियंस को इंस्ट्रागाम पर किया है जिसमें उन्होंने जीन और क्रिस मार्टिन के सौंग गाते हुए वीडियो को लगाया था और साथ ही में उन्होंने एक कैपसल लिखा हुआ था जिसमें लिखा था वी लव यू जीन यानि कि वो जीन को बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं लेकिन एक फ्रेंड की त ऐसा कहना है कि जीन ने इस कंसर्ण को आर्मी से बाय बोलने के लिए नहीं इंफेक्ट आर्मी से जल्दी मिलेंगे ऐसा कहने के लिए उन्होंने इस कंसर्ण को किया है और इसलिए आर्मी को दुखी नहीं होना चाहिए क्योंकि वो अपने ड्यूटी को जल्दी करके अपने आर्मिज से जरूर मिलेंगे और जीन ने भी आर्मिज का रिस्पेक्ट करते हुए अपने इस टेस्टे ही आर्मिज को थैंक यू कहा और साथ ही साथ आलव यू आर्मिज भी कहा तो फ्रेंज जीन के लिए अमेरिकल सिंगर का इस तरह प्यार देख कर आपको कैसा लगा हमें क कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइगन को प्रेस कर दीजिएगा बीटियस के आगे लिटेस निउस को जानने के लिए साथे साथ मुझे इंस्टागाम पर फालो करना बिल्कुल मत भूलिएगा जिसका लिंक मैंने अपने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है थांक यू मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में